हेलो फ्रेंड्स, जय माँ बगला हूँ जय से। आज सभी को बाबा जी की छठी की बहुत बहुत बधाई हुई। आज <coughs> रात को उर्स बाबा जी की छठी मनाई गई। आज अभी सबसे पहले हम शाम्बर शरीफ जा रहे हैं, उनके पोते की दरगाह पे कहते हैं चादर चढ़ाने, क्योंकि दादा को मनाना है तो पहले पोते को मनाना पड़ेगा। तो पहले हम पोते के पास जा रहे हैं, पोते के पास से फिर कल जाएँगे फ़खरुद्दीन शाह बाबा सरवार जाएँगे। सरवार के बाद कल शाम को हमारे बाबा जी को हमारी चादर चढ़ेगी, ठीक है। क्योंकि देखिए हर जगह यही होता है, पहले परिवार को मान दिया जाता है, तब बड़ों को मान देने में बड़े तुरंत उस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन आप बड़ों को मान देंगे और जो परिवार के रहेंगे उनको मान नहीं देंगे तो कभी भी आप याद रखिए कहीं पे भी कोई आशीर्वाद नहीं मिलता है। दूसरी बात, कल बहुत सारे लोगों ने जो भी मारण क्रिया और सब दिया है, परफेक्टली सबका काम हो चुका है। बहुत सारे लोग जन बोलते हैं माँ वशीकरण कराओ। एक जन ने कल मैंने बताया था, एक जन ने कहा कि उसकी बीवी का किसी और के साथ रिलेशन है या उसकी गर्लफ्रेंड का किसी और के साथ रिलेशन है तो भी हमें वशीकरण कराओ, ये करो। मैं क्या बोल रही हूँ, आज की तारीख में हर किसी इंसान को एक गाय जैसी लड़की चाहिए या गाय जैसी बीवी चाहिए, जो भले ना पूरे गाँव में पूरे खेतों में और बैलों के साथ चर के आ जाए, लेकिन घर में आके आपके सामने एकदम सती सावित्री और एकदम देवी का स्वरूप रहे। भले दिन भर आप रहो नहीं, बाहर जाके वो किसी के साथ भी मुंह काला करके आए, लेकिन आपको शाम को आने के बाद आपके सामने कुछ बोले नहीं, जबान बंद वाली चाहिए। और फिर आपको ऐसा लगता है कि बाप रे मेरी बीवी मेरी और मेरी गर्लफ्रेंड मेरी कितनी इज्जत करती है। लेकिन जो एक्चुअली आपसे झगड़ा करते हैं, जो एक्चुअली आपसे लोगों लोग प्यार करते हैं, उन लोगों की आपको कदर नहीं रहती, उनका वशीकरण नहीं। जो आप लोगों को रियल में प्यार करते हैं उन लोगों की कदर नहीं रहती। एक बात कभी नहीं देखा है, जो सच में आपको प्यार करते हैं ना, वो इंसान कभी कभी आपको किसी और के साथ बर्दाश्त नहीं करेगा, इसके लिए वो आपसे लड़ता है। और जो आपकी हर बात में हाँ जी हाँ जी हाँ जी, गधे के कोलू के बैल के जैसा सर हिलाता है ना, उसका उसको उस आपसे आप जैसे इंसान से कोई मतलब नहीं रहता है। बस वो ये चाहता है कि ये इंसान खुश रहे और ये इंसान अगर खुश रहेगा तो मेरी ज़िंदगी में दखल अंदाजी ना करे। हम लोग चाहे चाहे कोई, ये सबके लिए लागू है, लड़का और लड़की, कि हम बाहर चाहे कुछ भी करें हमारे बीच में ना बोले। और बहुत सारे जनों को ये बात चुभती है कि ये हर हर चीज़ में हमारे बीच में क्यों बोलते हैं, लेकिन एक्चुअली जो इंसान सच में किसी को बहुत ज़्यादा प्यार करता है, मानता है, उसी से झगड़ा करता है, क्योंकि उसको हर वक्त उसको खोने का डर लगा रहता है। और जब भी किस कोई ऐसा इंसान आप लोग खो देते हो ना, तब ज़िंदगी भर पछताने के सिवा कुछ नहीं रहता है। क्योंकि जो आपके हर बातों में हाँ में हाँ मिलाता है ना, वो एक बात याद रखिए कि वो हाँ में हाँ मिला रहा है, वो कभी भी आपको धोखा दे सकता है, जिस तरह का फिर आप लोग मुझे काम देते हो। और क्या करोगे ऐसे लोगों का वशीकरण करा के? <laughs> झूठी थाली खाने के हमेशा से सबको आदत हो गई है क्या? मैंने हमेशा देखा है कि मतलब आदमी कितना भी ख़राब है, लेकिन ऐसा क्या तुम लोग को मिल जाता है कि फिर भी तुम लोगों को उसका वशीकरण कराना है, ऐसा क्या ज़रूरत है? देखो भाई, तुम्हारी मर्ज़ी, मुझे तो काम करना है, चाहे तुम किसका भी वशीकरण दो मैं करके दूंगी, मेरे मन की बात है, बस मैंने बोला। लेकिन आज की तारीख में मैं मैं भी सोचती हूँ कि ये सब बोलने से अच्छा मुझे काम मिलता है, काम करने में भलाई है। तो मैंने यही कहा है कि दुनिया का इस समय सबसे बड़ा वशीकरण है लूना चमारी की शक्ति का वशीकरण, या तो सुल्तान जिन का। सुल्तान जिन का बहुत से लोगों ने कल बोला, लेकिन किसी ने चालू नहीं किया क्योंकि उसका प्राइस ही बहुत है।
सुल्तान जिन की सिद्धि कम से कम डेढ़ दो लाख की है, क्योंकि वो सिद्धि एक ऐसी पावर है कि अच्छे से अच्छे इंसान को हिला के रख देती है। हमने आज तक, मैं, मेरी शक्ति मैं जानती हूँ और वो शक्तियाँ सिर्फ़ मैं सिद्ध करके देती हूँ, सुल्तान कभी किसी को नहीं देती और मेरा सुल्तान किसके पास जाएगा भी नहीं, ये बात याद रखना। मैं अजमेर शरीफ आई, इतने सारे जिन्नातों की ताकत है मेरे पास, सब कुछ है, सारी चीज़ें बखूबी दिखती है। आप अगर किसी के साथ गलत करने को देख रहे हो तो उसके साथ गलत होना ही होना है। पिछले साल सांबर शरीफ में हमारे साथ कुछ लोग गए थे, लेकिन सबके मन में पाप था। सबके मन में ये था कि विद्या देवी क्या करती, कैसे करती। भगवान ने उनको इस रास्ते लगाया है ना आज की तारीख में, उनका काम, धंधा, पैसा सब कुछ बंद हो गया है। <laughs> कितने लोग तो ज़बरदस्ती मुझे फ़ोन कर करके मेरी, मेरा हालचाल लेते रहते हैं, किसी न किसी बहाने कि कैसे हो, क्या हो, किस तरह से आ, क्या कर रहे दीदी, क्या है ऐसा, समझे? क्योंकि हम जो काम करते हैं उस काम का कोई काट नहीं है। तो भी अभी आपको वशीकरण कराना है, वशीकरण करो करो, क्योंकि देखो मेरे समझाने बोलने से कोई फ़ायदा नहीं। आप सब लोगों को ना कहते हैं कीचड़ में और गंदगी में रहने की आदत हो चुकी है। आदमी कहते हैं ना, मेंढक होता है ना, मेंढक या ये लोग गटर के कीड़े होते हैं ना, वो गटर के कीड़ों में गटर की खुशबू की आदत हो जाती है, फिर वो चाह के भी उस गटर से निकल नहीं पाते। ऐसी बात है। तो मुझे क्या, मुझे काम करने से मतलब, और यहाँ मैं जो काम से आई हूँ, आज है वही अठारह तारीख, परसों बीस तारीख है, और मैंने कहा था आज और अठारह और उन्नीस को कुछ तो बड़ा भूचाल आएगा। हो सकता है बहुत सारी जगहों पर बारिश आए, कुछ भूकंप के झटके लगे, वो लगेंगे ही लगेंगे, क्योंकि पाप ही इतना बढ़ गया है देश में कि कुछ भी हो सकता है, कोई सुनता नहीं, क्योंकि हम पंडित अघोरी को तो आप लोगों ने पागल में गिनती करके रखी है, सही है ना? <laughs> तो कोई नहीं, जिसकी जैसी करनी वैसी भरनी, जो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा, क्योंकि इस दुनिया में सबके चीज़ों का अंत है। लोग, आप मुझे मारन क्रिया दो, कुछ भी दो, सब काम बखूबी हो जाएगा। तो आपको जो भी काम कर कर रहे, तो बस वीडियो बनाने का माध्यम यही था कि अभी इस वक्त जहाँ हम लोग हैं वहाँ पे आपका कोई भी काम बखूबी हो सकता है। कल मैंने डाला था लूना चमारी बुद्धि भ्रष्ट <laughs> तो बहुत सारे लोगों ने मैसेज किया, तो मैसेज क्यों करें, करवा लीजिए। लेकिन मैं एक ही बात बोलूँगी, जैसे अभी एक बाप है बेचारा, उसकी बेटी उसे छोड़ के भाग गई, उसको वशीकरण करके वापस आना चाहिए था, और मुझे कल पूछ रहा है कि आप बताइए उसका वशीकरण किया है कि नहीं किया। वशीकरण नहीं होता है, लड़कियां पागल हो जाती हैं, ऐसी लड़कियों को काट के फेंक देने में ही भलाई है, क्योंकि जो जो लड़की हमारे घर की इज्जत ना पहचान सके, जो बचपन से माँ बाप के किए हुए प्यार को ना पहचान सके, वो ऐसी लड़की को जिंदा रहने का क्या हक है। तो उससे अच्छा मार डालो। लेकिन उसके लिए आप वशीकरण करवाया था क्या, ये करवाया था क्या, वो करवाया था, ये कोई मायने नहीं रखता है। हमें काम से मतलब है, और अभी फ़िलहाल मैं जिस काम से है उस काम में मैं एक्टिव हूँ, उस काम को आप करवाइए, हर तरह का काम आपको करके मिलेगा। और कुछ लोग मुझे मेरा मजाक उड़ा रहे हैं, जैसे <laughs> मेरा व्हाट्सअप पे मुझे जानबूझ के कमेंट करते हैं, जैसे अभी हमने अयोध्या जी का डाला है, अयोध्या राम मंदिर से हमें जितनी खुशी है ना, शायद आप लोगों को पता नहीं रहेगा कि किसी को खुशी नहीं रहेगी, लेकिन हमारी चीज़ों को किसी ने नहीं पकड़ा। अधूरा मंदिर है, अभी तक गुंबद नहीं बना है, सब लोग बारीकी में नहीं जाना है, सिर्फ दिखावे पे जाना है, है ना। एक ताजमहल जैसा म्यूज़ियम बन गया है, म्यूज़ियम में जाके सबको घूम के आना है।
क्या होता है माने मैं हर एक चीज़ की रीति रिवाज रहती है। सारे शंकराचार्य सब जब बोल रहे हैं कि कुछ मुसीबत आने वाली है तो आने वाली है। अभी नहीं समझ में आएगा, जब मुसीबत आएगा ना तो तुम सब लोग है ना बिन पेंदी के लोटे हो, कभी इधर घूमते हो कभी उधर घूमते हो। अभी आज हम लोग को हम लोग को गलत कह रहे हो, लेकिन जब कल मुसीबत आ जाएगी तो आप हम ही को सही कहोगे, नहीं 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 माता जी आपने सही कहा था, नहीं नहीं पिताजी आपने सही कहा था। तो जब माता पिताजी जब बता रहे हैं तब क्या तुम्हारी घा तुम्हारे दिमाग घास चरने गया है? अभी कैसे मुँह से गाली निकलता है, लेकिन मैं ऐसी अच्छी जगह बैठी हूँ और बच्चे भी साथ में तो बोल नहीं सकती, मैं तो आज अच्छी खासी गालियों से तुम लोग की शुरुआत करती थी, ठीक है ना। तो विनाश काले विपरीत बुद्धि, मरो जो कर रहे करो। जब तुम्हारे पे बीतेगी ना, जब तुम पे मुसीबत आएगी, अभी कोरोना काल से तो तुम लोग को सबक मिला नहीं है ना, अभी आगे जो मुसीबत आएगी उसको झेलना, ठीक है। जय माता दी।